वास्तु शास्त्र के मुताबिक फैंग्शुई चीनी वास्तु शास्त्र है जिसे आज की समय में भारत के सभी लोग अपनाते हैं पंच तत्वों पर आधारित फैंग्शुई शास्त्र में कई ऐसी चीज़े बताई गई हैं जिन्हें नियम पूर्वक अपने घर, गार्डन या दफ्तर में रखने से आपके आसपास की नकरात्मक उर्जा दूर होने के साथ ही जीवन में शुफपलों की प्राप्ती होती है इसलिए आज हम आपको फैंग्शुई शास्त्र के क्रिस्टल श्री के बारे में बताने जा रही हैं जिसे घर की सही तिशा में रखने से सौभाग में व्रिद्धी की माननता है आगे का वीडियो देखने से पहले अगर आपने हमारा चैनल न्यूज नीशन श्रद्धा अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ही कर लें इसके साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी कोई नया वीडियो आई तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलें पहले आपको बता देते हैं कि आखिर क्रिस्टल ट्री क्या है फैंक्शुई शास्त्र में क्रिस्टल ट्री विभिन रंग विरंगे रतनों और इसफ़ टिक का बना होता है आप अपनी पसंद का कोई crystal tree घर या office में रख सकते हैं चलिए अब आपको crystal tree के पायदे भी बता देते हैं जो लोग अपनी पढ़ाई में सुधार करना चाहते हैं उन्हें फैंक्शुई के crystal tree को अपने पढ़ाई के कमरे ये study table पर उत्तर पूर्व कोनेक में रखना सकरात्मक परिणाम दे सकता है वहीं फैंक्शुई शास्त्र के अनुसार घर के भागय को जगाने के लिए और दामपत्य जीवन में मधूरता बनाए रखने के लिए crystal tree को अपने living room या bedroom के दक्षिन पश्चिम दिशा में लगाना शुब माना जाता है बिजनिस में तरक्की पाने के लिए व्यवसाइक स्थल पर crystal tree रखना चाहिए कई रंगों के रतनों वाला crystal tree आपके आसपास की उर्जा के संतुलन को बनाए रखकर शारिरिक और मान्सिक समस्याओं के कारकों को दूर खड़ता है इसके अलावा घर के प्रिथवी केंद्र में crystal tree रखने से रिष्टों में प्रेम और सद्भाव में व्रिध्धी होती है फैंक्शुई वास्तु शास्त्र के अनुसार घर के उत्तर पश्चन अर्थात वायव्य कोण में रखना चाहिए इससे सौभाग्य की प्राप्ती होती है घर के पूर्वी शेत्रों को स्वास्त से संबंधित माना जाता है इसलिए अपने घर या कार्यालय की पूर्व दिशा में crystal tree रखने से स्वास्त को बहतर बनाई रखने में मदद मिलती है फैंक्शुई के अनुसार घर की उत्तर पश्चिम दिशा में crystal tree रखने से घर की आर्थिक समस्याएं दूर होती है इसके साथ ही करियर और व्यवसाय के अफसरों में भी लाब होता है फैंक्शुई के अनुसार crystal tree को living room या bedroom के दक्षन पश्चिम दिशा में लगाना शुब माना जाता है इससे भाग्योदय होने के साथ ही दामपत्य जीवन में मधुरता बनी रहती है इसके साथ ही crystal tree लगाने से दिमागी संतुलन बना रहता है फिलहाल के लिए इतना ही आपको हमारे वीडियो कैसा लगा और आप कौन से टॉपिक पर वीडियो देखना चौते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें